नमस्कार बच्चों, आज हम शुरू करेंगे कक्षा दस की प्रश्नावली चार। चौथी प्रश्नावली का नाम है द्विघात समीकरण। इस प्रश्नावली के अंदर 4.1, 4.2, 4.3 और 4.4 पुराने सिलेबस में 4.4 तक ये प्रश्नावली थी। इस बार बोर्ड ने 4.3 प्रश्नावली को सिलेबस से हटा दिया है, तो अब पुरानी किताबों में तो 4.4 है, वो नई किताबों में यानी कि नए सिलेबस में अब ये हो गई है 4.3। तो 4.1, 4.2 और 4.3 इन तीन प्रश्नावली को हम पढ़ेंगे। 4.1 प्रश्नावली है, इसके अंदर एक तो हमें द्विघात समीकरण की जांच करनी होगी कि जो हमें समीकरण दे रखी है वो द्विघात समीकरण है या नहीं है। दूसरा, इसमें द्विघात समीकरण बनाना होगा। दो प्रकार के प्रश्न है 4.1 के अंदर। फिर 4.2 प्रश्नावली है, इसके अंदर हमें द्विघात समीकरण का हल ज्ञात करना है। और द्विघात समीकरण का हल ज्ञात करने की यहाँ पे जो विधि है उस विधि का नाम है Gunankhand vidhi, या इसको हम कह सकते हैं मध्य पद विभाजन विधि, जो हमने दूसरी प्रश्नावली के अंदर बहुपद के गुणनखंड काम करने के काम में ली थी, वही विधि यहाँ पे गुणनखंड या मध्य पद विभाजन विधि काम में लेंगे। और जो 4.4 प्रश्नावली पुराने सिलेबस के अनुसार और नए सिलेबस के अनुसार 4.3 है, इस प्रश्नावली के अंदर एक तो हमें मूलों की प्रकृति ज्ञात करनी होगी कि किसी भी द्विघात समीकरण के जो मूल हैं वो किस प्रकार के होते हैं, वास्तविक होते हैं या काल्पनिक होते हैं। अगर वास्तविक होते हैं तो वो दोनों बराबर होते हैं या दोनों अलग-अलग होते हैं। एक तो ये चीज़ हमें ज्ञात करनी होगी इसमें। दूसरी, यहाँ पे एक द्विघाती सूत्र है, उस द्विघाती सूत्र की सहायता से हमें द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करने होंगे। तो सबसे पहले हम अध्ययन करते हैं प्रश्नावली 4.1 का। 4.1 प्रश्नावली का पहला प्रश्न हमें दे रखा है, जांच कीजिए कि क्या निम्न द्विघात समीकरण है। हमें आठ पार्ट दे रखे हैं, यानी कि आठ समीकरणें दे रखी हैं, और इन समीकरणों में हमें जांच करनी है कि कौन से समीकरण है वो द्विघात समीकरण है और कौन से समीकरण द्विघात समीकरण नहीं है। तो हमने प्रश्नावली नंबर दो के अंदर पढ़ा है द्विघात बहुपद, और द्विघात बहुपद को अगर हम बराबर का चिन्ह लगाकर लिखते हैं तो वो बन जाती है द्विघात समीकरण। द्विघात बहुपद के अंदर चर की जो अधिकतम घात होती है वो अधिकतम घात होती है दो, यानी कि अगर हमारे पास चर की दो घात है तब तो वो द्विघात समीकरण है। दो से बड़ी भी नहीं होनी चाहिए, दो से छोटी भी नहीं होनी चाहिए, यानी कि दो घात का पद तो हमारे पास आना ही चाहिए। अगर हमारे पास तीन घात का पद भी आ गया तो भी ये द्विघात समीकरण नहीं है, और अगर दो घात का पद ना आके केवल एक घात का पद आ गया तो भी ये द्विघात समीकरण नहीं है। एक घात की जो समीकरण होती है, एक घात अगर चर के हमें अधिकतम घात एक दे दे तो वो तो हो जाएगी रैखिक समीकरण, दो घात है तो वो द्विघात, और अगर तीन घात हैं तो वो हो जाएगी त्रिघात समीकरण। तो हमें केवल द्विघात समीकरण की जांच करनी है कि द्विघात समीकरण है या नहीं है। तो सबसे पहले हमें स्क्वायर के रूप में या क्यूब के रूप में या संख्याएं गुणा भाग में दे रखी हैं तो उनको हल करके एकल पद के रूप में उनको बनाएंगे। जैसे नंबर एक हमें दे रखा है x plus एक की घात दो और बराबर में है दो ब्रैकेट में x minus तीन। अब बराबर से पहले तो हमें दो संख्याएं जोड़ के रूप में दे दी और इनके ऊपर दो घात दे दी। यहाँ पे एक सर्वसमिका काम में आएगी। दो संख्याएं जब योग के रूप में होती हैं और उनके ऊपर दो घात हो तो वहाँ पे सर्वसमिका होती है x plus Y की होल स्क्वायर और ये बराबर होती है x square plus y square plus दो गुणा एक्स वाई। यहाँ पे x और y है वो दो संख्याओं के प्रतीक हैं। x का मतलब पहली संख्या, y का मतलब दूसरी संख्या। तो दो संख्याएं योग के रूप में, इनके ऊपर घात दो है, तो पहली संख्या का वर्ग हो जाएगा प्लस में दूसरी संख्या का वर्ग प्लस में दोनों संख्याओं का गुणा करके और उसे दो से गुणा कर देंगे, ये x plus Y की होल स्क्वायर आ जाएगी। और बराबर के दाईं तरफ ब्रैकेट के अंदर हमें दे रखा है x minus तीन और ब्रैकेट के बाहर गुणा में दे रखा है दो, तो यहाँ पे वितरण नियम काम में आ जाएगा। दो का ब्रैकेट के अंदर की दोनों संख्याओं से अलग अलग गुणा करेंगे। तो सबसे पहले x plus एक की होल स्क्वायर है, इसको हल करते हैं। तो यहाँ पे x की जगह तो x आए और y की जगह यहाँ पे आ गया एक। तो जो हमारे पास सर्वसमिका है उसमें x की जगह तो x से रखेंगे और y की जगह एक रख देंगे। तो हमारे पास सर्वसमिका के अनुसार इसका हल हो जाएगा, पहले x की स्क्वायर प्लस में y की जगह हमें एक रखना है, तो प्लस में y की स्क्वायर है उसकी जगह आ जाएगा एक की स्क्वायर, प्लस में हमें दे रखा है सर्वसमिका में दो गुणा x गुणा y, तो दो गुणा x की जगह x और गुणा में y की जगह हमें दे रखा है एक, फिर बराबर का चिन्ह, ब्रैकेट के अंदर x minus तीन है तो पहले दो का गुणा x से होगा, तो पहले चिन्ह का गुणा करते हैं, दोनों संख्याएं प्लस चिन्ह की हैं तो उत्तर तो प्लस में आएंगे, दो का गुणा x से करेंगे तो ये लिखा जाएगा दो एक्स, फिर दो का गुणा माइनस तीन से करेंगे तो पहले चिन्ह का गुणा करते हैं, दो प्लस का है और तीन माइनस का है, विपरीत चिन्ह है तो चिन्ह माइनस आ जाएगा, दो का तीन से गुणा करेंगे छः, अब आगे इसको हल करते हैं, एक्स की स्क्वायर प्लस एक की स्क्वायर, एक को एक से गुणा करते हैं तो ये आ जाएगा एक, प्लस में दो एक्स का एक से गुणा करेंगे तो संख्याओं का गुणा कर देते हैं, दो का एक से गुणा करेंगे दो और गुणा में चर राशि हमें दे रखी है एक्स बराबर में दो एक्स माइनस छः। अब सभी पदों को हम बाईं तरफ लेके आते हैं तो एक्स स्क्वायर प्लस एक प्लस दो एक्स, ये तो हमें बाईं तरफ पहले से ही दे रखे हैं। जैसे हम पदों को बाईं तरफ लेके आएंगे जो संख्या प्लस की है वो माइनस की हो जाएगी और जो माइनस की है वो प्लस की हो जाएगी। तो दो एक्स प्लस के हैं ये तो हो जाएंगे माइनस के दो एक्स और छः माइनस का है ये हो जाएगा प्लस का छः और बराबर में बचेगा जीरो। अब समान पदों का जोड़ और घटाव कर देते हैं। एक्स की दो घात, तो हमें ऐसा कोई भी पद नहीं दे रखा है जिसमें x की दो घात है, तो एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर लिखा जाएगा। फिर उसके बाद में x की एक घात का पद देखते हैं तो हमें x की एक घात के दो पद दे रखे हैं, प्लस के दो एक्स और माइनस के दो एक्स, दोनों संख्याएं विपरीत चिन्ह के तो इनके गुणांकों को घटा देते हैं। दो में से दो घटाएंगे तो ये बचेंगे जीरो और हमें चर राशि दे रखी है x। अब अचर पदों को जोड़ेंगे, ऐसे पद जिनमें के गुणा में कोई भी x नहीं दे रखा है, तो ये पद हमारे पास है प्लस का एक और प्लस के छः, दोनों समान चिन्ह के हैं तो दोनों को जोड़ा जाएगा। छः और एक ये हो जाएंगे प्लस के सात और बराबर में जीरो। आगे इसको हल करेंगे, एक्स स्क्वायर जीरो को x से गुणा करेंगे तो जीरो को किसी भी संख्या से गुणा कर दो हमेशा जीरो आता है, ये जीरो आएगा और प्लस में हमें दे रखा है सात बराबर में जीरो। अब यहाँ पर हमारे पास जो चर राशि x आई है उसकी अधिकतम घात दो है, तो लिख देंगे कि यहाँ चर x की अधिकतम घात दो है, इसलिए यह द्विघात समीकरण है, इसलिए यह द्विघात समीकरण है। और यही चेक करना था हमें कि यह द्विघात समीकरण है या नहीं है। आगे दो नंबर पार्ट, दो नंबर के अंदर हमें दे रखा है एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स बराबर में माइनस दो और दूसरे ब्रैकेट में दे रखा है तीन माइनस एक्स। तो यहाँ पे बराबर से बाईं तरफ तो हमें दो संख्याएं एकल रूप में दे रखी हैं, यानी कि कोई भी संख्या गुणा या भाग में नहीं दी है, तो बाईं तरफ की संख्याओं को जैसी दे रखी है वैसे लिखेंगे। दाईं तरफ की संख्याएं एक ब्रैकेट में हमें दे रखा है तीन माइनस एक्स और इसके बाहर दूसरे ब्रैकेट में दे रखा है माइनस दो, ये संख्या माइनस के इसलिए इसको ब्रैकेट में लिखा गया है, तो एक संख्या है, तो ब्रैकेट के अंदर दो संख्या है, ब्रैकेट के बाहर एक संख्या है, तो इस ब्रैकेट के बाहर वाली संख्या का दोनों संख्याओं से गुणा करेंगे। पहले माइनस दो का गुणा होगा तीन से, तो दो है वो माइनस का है, तीन प्लस का है, दोनों विपरीत चिन्ह की संख्या है तो चिन्ह माइनस आ जाएगा। दो का तीन से गुणा करेंगे, दो तीन छः। अब माइनस दो का गुणा होगा माइनस एक्स से, तो दो भी माइनस का है और x भी माइनस का है, दोनों समान चिन्ह की संख्याएं और समान चिन्ह की संख्या होती है तब चिन्ह आता है प्लस। दो का x से गुणा करेंगे तो एक चर राशि है और एक अचर राशि है, तो दोनों को सीधा लिख देंगे दो गुणा x। अब सभी पदों को बाईं तरफ लेके आते हैं, तो एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स ये तो हमें बराबर से पहले दे रखा है, बराबर के दाईं तरफ माइनस के छः हैं तो माइनस चिन्ह है वो परिवर्तित हो जाएगा प्लस में, और प्लस के दो एक्स हैं प्लस चिन्ह परिवर्तित हो जाएगा माइनस में, तो माइनस के दो एक्स और बराबर में बचेंगे जीरो। अब समान पदों का जोड़ और घटाव कर देते हैं। एक्स स्क्वायर के समान हमें और कोई पद नहीं दे रखा है तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा। एक्स की एक घात के हमें दो पद दे रखे हैं, माइनस के दो एक्स और माइनस के दो एक्स, दोनों समान चिन्ह की संख्या हैं, दोनों माइनस के हैं तो चिन्ह तो माइनस आएगा। गुणांकों को जोड़ देते हैं, समान चिन्ह की संख्या जोड़ी जाती है तो दो और दो हो जाएंगे चार और चर राशि हमें दे रखी है एक्स। अचर पद हमें केवल दे रखा है प्लस के छः, तो प्लस के छः आ जाएंगे बराबर में जीरो। अब यहाँ पर हम चर राशि एक्स की अधिकतम घात देखें तो अधिकतम घात हमें दो दे रखी है, तो लिख देंगे कि यहाँ चर x की अधिकतम घात दो है, कि अधिकतम घात दो है, इसलिए यह द्विघात समीकरण है, इसलिए यह द्विघात समीकरण है। इसी की हमें जांच करनी थी कि यह द्विघात समीकरण है या नहीं है। आगे तीन नंबर हमें दे रखा है x minus दो ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में x plus एक बराबर पहले ब्रैकेट में x minus एक और दूसरे ब्रैकेट में दे रखा है x plus तीन। अब यहाँ पर हमारे पास बराबर से पहले दो संख्याएं ब्रैकेट में दे रखी हैं और बराबर के बाद में भी दो संख्याएं ब्रैकेट में दे रखी हैं। जब ब्रैकेट के अंदर दो दो संख्याएं आ जाएं तब हम क्या करेंगे कि जो पहला ब्रैकेट है ना उसकी दोनों पदों का अगले पूरे ब्रैकेट के साथ गुणा होगा। तो x minus दो है, इसका पूरे ब्रैकेट x plus दो से गुणा होगा। तो पहले x का गुणा इस पूरे ब्रैकेट के साथ करते हैं, तो सबसे पहले तो x का गुणा हो जाएगा x plus एक से, फिर उसके बाद में संख्या हमें दे रखी है माइनस दो, तो माइनस दो लिखेंगे और इस माइनस दो का पूरे ब्रैकेट के साथ गुणा होगा तो गुणा में आ जाएगा x plus एक, आगे चिन्ह बराबर का। ठीक इसी प्रकार एक ब्रैकेट में x minus एक है और दूसरे ब्रैकेट में x plus तीन है, तो पहले x का गुणा इस पूरे ब्रैकेट के साथ होगा, तो x के गुणा में x plus तीन, आगे हमें संख्या दे रखी है माइनस एक, जो चिन्ह दे रखा है वो चिन्ह साथ में लिखेंगे माइनस एक, और ब्रैकेट हमें दे रखा है x plus तीन, माइनस एक का गुणा भी पूरे ब्रैकेट के साथ हो जाएगा। अब हमारे पास चार पद बने, प्रत्येक पद में ब्रैकेट के अंदर दो संख्याएं दे रखी हैं और एक संख्या उनके बाहर दे रखी है, तो बाहर वाली संख्या का ब्रैकेट के अंदर वाली दोनों संख्याओं से गुणा होगा। तो x का गुणा पहले हो जाएगा x से, दोनों हमें प्लस के दे रखे हैं तो चिन्ह प्लस आएगा, x का गुणा करेंगे x से, फिर x का गुणा करेंगे प्लस एक से, दोनों संख्या प्लस की हैं तो चिन्ह प्लस आ जाएगा और x का गुणा हो जाएगा एक से। ठीक इसी प्रकार ब्रैकेट के अंदर हमें दे रखा है x plus एक और ब्रैकेट के बाहर हमें दे रखा है गुणा में दो, तो दो का दोनों संख्याओं से अलग अलग गुणा होगा। तो माइनस दो का गुणा पहले प्लस एक्स से करेंगे तो माइनस का प्लस से गुणा चिन्ह माइनस आ जाएगा और दो का गुणा हो जाएगा एक्स से तो दो एक्स, फिर माइनस दो का गुणा एक से करेंगे तो माइनस का प्लस से गुणा करेंगे चिन्ह माइनस आ जाएगा और दो का एक से गुणा करेंगे दो एकम दो, आगे चिन्ह दे रखा है बराबर का। ठीक इसी प्रकार हमें बराबर के बाद में x plus तीन ये तो ब्रैकेट में दे रखा है, इसके बाहर गुणा में x दे रखा है, तो पहले x का गुणा x से होगा तो x गुणा x, फिर x का गुणा प्लस तीन से तो प्लस का प्लस से गुणा चिन्ह प्लस आ जाएगा और x का गुणा हो जाएगा तीन से। आगे दे रखा है हमें माइनस एक और ब्रैकेट में दे रखा है x plus तीन, तो पहले माइनस एक का गुणा x से होगा, दोनों संख्याएं विपरीत चिन्ह के तो चिन्ह माइनस आ जाएगा, एक का गुणा हो जाएगा x से, फिर माइनस एक का गुणा हो जाएगा प्लस तीन से, दोनों संख्याएं विपरीत चिन्ह की हैं तो चिन्ह माइनस आ जाएगा और एक का गुणा तीन से करेंगे तीन एकम तीन। अब इनको हल कर लेते हैं। यहाँ पर x दो बार गुणा में लिखा गया है तो कोई भी संख्या जितनी बार गुणा में लिखी जाती है उतनी उस पर घात आ जाती है। तो x दो बार गुणा में है तो x की दो घात आ जाएंगी, प्लस में x का एक से गुणा करेंगे तो किसी भी संख्या का एक से गुणा करते हैं वापस वही संख्या आ जाती है, तो x का एक से गुणा करेंगे x आ जाएगा। आगे हमें दे रखा है माइनस के दो एक्स और माइनस के दो बराबर x गुणा x, x दो बार गुणा में आ गया तो x की घात दो प्लस में x का तीन से गुणा करेंगे तो चर राशि और अचर राशि का कभी भी गुणा नहीं होता है, पहले अचर राशि को लिख देते हैं तो पहले संख्यात्मक मान को लिख देंगे, उसके बाद में अचर रा-, चर राशि है वो हमें दे रखी है x, माइनस एक का x से गुणा करेंगे तो यह आ जाएगा x और माइनस में तीन। अब सभी पदों को हम बाईं तरफ ले आते हैं, उससे पहले इनको हल करना चाहें तो हम हल भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे x के दो दो पद दे रखे हैं तो इसको हल कर लेते हैं पहले। एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर का हमें बराबर के बाईं तरफ कोई और पद नहीं दे रखा है, x के दो पद दे रखे हैं, प्लस का एक एक्स और माइनस के दो एक्स, विपरीत चिन्ह है घटाव हो जाएगा। दो में से x का गुणांक है एक, दो में से एक घटाएंगे तो ये बचेंगे एक, और चर राशि हमें दे रखी है x, यानी कि एक एक्स बचेंगे और बड़ी संख्या माइनस की है तो माइनस के एक्स बचेंगे और माइनस में हमें दे रखा है दो, बराबर में एक्स स्क्वायर का केवल एक ही पद दे रखा है तो एक्स स्क्वायर प्लस के तीन एक्स है और माइनस का एक एक्स है, विपरीत चिन्ह है घटाव हो जाएगा, तीन में से एक घटाएंगे तो प्लस के दो बचेंगे और चर राशि हमें दे रखे है एक्स और माइनस के हैं तीन। अब सभी पदों को बाईं तरफ ले आते हैं तो x square minus x minus दो, ये तो हमें बराबर से पहले दे रखे हैं, एक्स स्क्वायर प्लस का है बाईं तरफ माइनस का हो जाएगा, दो एक्स प्लस का है ये भी माइनस का हो जाएगा और तीन माइनस का है ये हो जाएगा प्लस का और बराबर में बचेंगे जीरो।
अब समान पदों का जोड़ और घटाव कर लेते हैं। एक्स स्क्वायर के हमें दो पद दे रखे हैं, एक में गुणांक हमें दे रखा है प्लस एक और दूसरे में गुणांक दे रखा है माइनस एक, विपरीत चिन्ह घटाव हो जाएगा, एक में से एक घटाएंगे बचेंगे जीरो और चरासी हमें दे रखी है एक्स स्क्वायर। अब x की एक घात के पद देखें तो माइनस का एक एक्स और माइनस के दो एक्स, दोनों माइनस के हैं, समान चिन्ह के हैं तो जोड़े जाएंगे, गुणांक जोड़ देते हैं। पहले हमें x का गुणांक दे रखा है एक और आगे वाले में दे रखा है दो, तो दो और एक हो जाएंगे माइनस के तीन, चरासी दे रखी है x। अब अचर पदों का जोड़ और घटाव करते हैं, माइनस के दो और प्लस के तीन, विपरीत चिन्ह है तो घटाव हो जाएगा, बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटाते हैं, तीन में से दो घटाएंगे एक बचेंगे, बड़ी संख्या प्लस के तो प्लस के एक बराबर में जीरो, जीरो का किसी भी संख्या से गुणा करते हैं जीरो आता है, तो एक्स स्क्वायर का पद है वो तो जीरो हो जाएगा। इसके अलावा हमारे पास बचेगा माइनस के तीन एक्स और प्लस के एक बराबर जीरो। अब यहाँ पर चौरासी की अधिकतम घात है वो एक दे रखी है, यानी कि दो घात का पद नहीं है, इसलिए ये द्विघात समीकरण नहीं है। तो लिख देंगे कि यहाँ चर x की अधिकतम घात एक है, चर x की अधिकतम घात एक है, इसलिए यह द्विघात समीकरण नहीं है। अगर अधिकतम घात दो होती है तब तो द्विघात समीकरण होती है, अगर दो नहीं होती है अधिकतम घात तब वो द्विघात समीकरण नहीं है। तो यहाँ पे हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, केवल जो हमें समीकरण दे रखी है उसमें जोड़ घटाव करके समीकरण बनानी है एकल पद के रूप में, यानी कि गुणा और भाग के जो हमें चिन्ह दे रखे हैं उन सबको हल करना है और लास्ट में जो समीकरण बचेगी उसमें चौरासी की हमें घात देखनी है कि हमें घात कितनी दे रखी है। आगे चार नंबर हमें दे रखा है x माइनस तीन ब्रैकेट में दो एक्स प्लस एक बराबर में है x ब्रैकेट में x प्लस पाँच। अब बराबर से पहले हमें दो ब्रैकेट दे रखे हैं, दोनों के अंदर दो दो पद दे रखे हैं, तो पहले ब्रैकेट के अंदर जो पहली संख्या है, पहला जो पद है उसका पूरे ब्रैकेट के साथ गुणा करेंगे। तो पहला पद हमें दे रखा है x, x का गुणा करेंगे पूरे ब्रैकेट के साथ दो एक्स प्लस एक से। अब दूसरा पद हमें दे रखा है माइनस तीन, तो माइनस तीन का गुणा हम करेंगे पूरे ब्रैकेट के साथ, तो ब्रैकेट दो एक्स प्लस एक बराबर का चिन्ह। अब बराबर के बाद में ब्रैकेट के अंदर तो हमें दो पद दे रखे हैं और ब्रैकेट के बाहर हमें केवल एक संख्या गुणा में दे रखी है, इस संख्या का दोनों संख्याओं से अलग अलग गुणा हो जाएगा। x का गुणा हो जाएगा x से और फिर x का गुणा होगा प्लस पाँच से, दोनों संख्या प्लस के चिन्ह प्लस आ जाएगा और x के गुणा में आ जाएगा पाँच।
अब इसको हल करेंगे आगे। तो अब हमारे पास बराबर से पहले जो पद दे रखे हैं उनमें एक एक संख्या तो ब्रैकेट में दे रखी है जिसमें दो दो पद हैं और उनके बाहर गुणा में हमें एक संख्या दे रखी है, उस संख्या का दोनों पदों से अलग अलग गुणा होगा। पहले x का गुणा हो जाएगा दो एक्स से, फिर x का गुणा प्लस एक से तो चिन्ह प्लस आ जाएगा और x गुणा एक। अब माइनस तीन का गुणा पूरे ब्रैकेट के साथ करेंगे तो पहले माइनस तीन का गुणा दो एक्स से होगा तो माइनस का प्लस से गुणा करेंगे चिन्ह माइनस आ जाएगा, तीन का गुणा करेंगे दो एक्स से, फिर माइनस तीन का गुणा हो जाएगा प्लस एक से, तो माइनस को प्लस से गुणा करेंगे चिन्ह माइनस आ जाएगा और तीन को एक से गुणा करेंगे तीन एकम तीन, बराबर में x गुणा x, x को दो बार गुणा में लिखा गया है तो x की दो घात आ जाएंगी, प्लस चर राशि और अचर राशि को गुणा किया गया है तो पहले अचर राशि को लिख देंगे उसके बाद में चर राशि को प्लस के पाँच एक्स बराबर से पहले वाले पद को हल करते हैं x गुणा दो एक्स, दो चरों का हमें गुणा दे रखा है, दो बीज व्यंजकों का गुणा दे रखा है, तो यहाँ पे संख्यात्मक मान है उनका गुणा करते हैं, संख्याओं का गुणा करते हैं, संख्या केवल हमें दो दे रखी है। अब चर राशि का गुणा करेंगे, x का x से गुणा करेंगे तो x दो बार गुणा में आ गया तो x की घात आ जाएंगी दो, प्लस में x का एक से गुणा करेंगे, किसी भी संख्या का एक से गुणा करते हैं वापस वही संख्या आती है, प्लस क्या आ जाएंगे x, माइनस तीन का दो एक्स से गुणा करेंगे तो तीन का दो से गुणा करेंगे छः और चर राशि दे रखी है x, माइनस के हमें दे रखे हैं तीन और बराबर में है एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स। अब बाईं तरफ के पदों को थोड़ा हल कर लेते हैं। दो एक्स स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर का केवल एक ही पद दिया है हमें, तो दो एक्स स्क्वायर, एक्स की एक घात के दो पद दे रखे हैं, पहले पद में जो गुणांक दे रखा है वो प्लस का एक है और दूसरे पद में जो एक्स का गुणांक है वो माइनस के छः दे रखे हैं। विपरीत चिन्ह की संख्याएं घटाव हो जाएगा, बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटाते हैं तो छः में से एक घटाएंगे पाँच बचेंगे, बड़ी संख्या माइनस की है तो माइनस के पाँच और चर राशि एक्स माइनस तीन बराबर में है एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स। अब सभी पदों को बाईं तरफ लेके आते हैं तो बाईं तरफ पहले से दे रखा है दो एक्स स्क्वायर माइनस के पाँच एक्स माइनस के तीन प्लस के एक्स स्क्वायर, ये हो जाएंगे माइनस के एक्स स्क्वायर प्लस के पाँच एक्स हो जाएंगे माइनस के पाँच एक्स बराबर में जीरो। अब समान पदों का जोड़ और घटाव कर देते हैं। एक्स स्क्वायर के दो पद दे रखे हमें, प्लस के दो एक्स स्क्वायर और माइनस का एक एक्स स्क्वायर, विपरीत चिन्ह घटाव हो जाएगा, दो में से एक घटाएंगे तो प्लस का एक एक्स स्क्वायर बचेगा।
X के दो पद दे रखे हैं हमें, x की एक घात के माइनस का पाँच और माइनस के पाँच, दोनों समान चिन्ह की संख्याएं जोड़ हो जाएगा, पाँच और पाँच हो जाएंगे दस, संख्या माइनस की दे रखी है तो माइनस के दस, चौरासी हमें दे रखी है x, अचर पद केवल हमें दे रखा है माइनस के तीन बराबर में जीरो। अब यहाँ पे सभी पद हैं वो एकल रूप में आ गए। अब यहाँ पे हम चौरासी एक्स की अधिकतम घात देखते हैं, तो यहाँ पे चौरासी एक्स की अधिकतम घात दो दे रखी है, तो लिख देंगे कि यहाँ चर x की अधिकतम घात दो है और अधिकतम घात दो है, इसलिए यह द्विघात समीकरण है, इसलिए यह द्विघात समीकरण है। आगे पाँच नंबर, पाँच नंबर पार्ट है वो ठीक तीन नंबर पार्ट की तरह होगा। पाँच नंबर में हमें दे रखा है दो एक्स माइनस एक, दूसरे ब्रैकेट में एक्स माइनस तीन और बराबर में है पहले ब्रैकेट में एक्स प्लस पाँच और दूसरे ब्रैकेट में एक्स माइनस एक। हमारे पास दो ब्रैकेट दे रखे हैं, दोनों में दो दो पद दे रखे हैं, तो पहले जो ब्रैकेट दे रखा है उसके पहले पद का पूरे ब्रैकेट के साथ गुणा करेंगे। यहाँ पे पहले पद में हमें दे रखा है दो एक्स, इस दो एक्स का गुणा होगा एक्स माइनस तीन पूरे ब्रैकेट के साथ। फिर हमें संख्या दे रखी है माइनस एक, माइनस एक का गुणा भी होगा एक्स माइनस तीन से, आगे बराबर का चिन्ह, बराबर में भी हमें दो दो संख्याएं वो ब्रैकेट में दे रखी हैं, तो पहले ब्रैकेट की जो पहली संख्या है वो हमें दे रखी है एक्स, इसका गुणा आगे वाले पूरे ब्रैकेट के साथ एक्स माइनस एक के साथ होगा। दूसरी संख्या हमें दे रखी है प्लस के पाँच, इसका गुणा भी पूरे ब्रैकेट के साथ होगा, तो गुणा में आ जाएगा ब्रैकेट में एक्स माइनस एक। अब ब्रैकेट के अंदर दो संख्याएं और एक संख्या ब्रैकेट के बाहर है, तो ब्रैकेट के बाहर वाली संख्या का ब्रैकेट के अंदर वाली दोनों संख्याओं से अलग अलग गुणा होगा। पहले दो एक्स का गुणा होगा एक्स से, फिर उसके बाद में दो एक्स का गुणा माइनस तीन से, तो प्लस का माइनस से गुणा माइनस दो एक्स का गुणा हो जाएगा तीन से। ठीक इसी प्रकार माइनस एक बाहर दे रखा है और ब्रैकेट के अंदर है एक्स माइनस तीन, तो पहले माइनस एक का गुणा एक्स से होगा, तो माइनस का प्लस से गुणा चिन्ह माइनस आ जाएगा और एक गुणा एक्स, फिर माइनस एक का गुणा माइनस तीन से होगा, तो दोनों संख्याएं माइनस की हैं तो चिन्ह आ जाएगा प्लस, एक का तीन से गुणा करेंगे तीन, बराबर का चिन्ह। आगे भी हमें ठीक इसी प्रकार दे रखा है कि ब्रैकेट के अंदर दो पद दे रखे हैं, तो ब्रैकेट के बाहर वाली संख्या का दोनों से गुणा होगा, पहले x का गुणा हो जाएगा x से, फिर उसके बाद में x का गुणा माइनस एक से, प्लस का माइनस से गुणा माइनस और x का गुणा एक से।
आगे वाला जो हमें पद दे रखा है वो भी ऐसा ही पद दे रखा है, ब्रैकेट के अंदर दो संख्याएं, तो बाहर वाली जो संख्या है पहले प्लस पाँच का गुणा एक्स से होगा, तो प्लस पाँच का गुणा हो जाएगा एक्स से, फिर प्लस पाँच का गुणा माइनस एक से, विपरीत चिन्ह की संख्या चिन्ह माइनस आ जाएगा, पाँच को एक से गुणा करेंगे पाँच। हल करते हैं इनको, तो दो एक्स का एक्स से गुणा करेंगे तो संख्या हमें दे रखी है दो, एक्स का एक्स से गुणा दो बार गुणा में आ गया तो एक्स की स्क्वायर, आगे चिन्ह दे रखा है माइनस, दो एक्स का तीन से गुणा करेंगे, संख्याओं का गुणा कर देते हैं, दो का तीन से गुणा छः और चौरासी दे रखी है एक्स, माइनस एक का एक्स से गुणा करेंगे तो यह आ जाएगा एक्स प्लस में तीन बराबर एक्स का एक्स से गुणा दो बार गुणा में आ गया तो एक्स की दो घात माइनस एक्स का एक से एक से गुणा करेंगे तो एक्स आ जाएगा, प्लस में पाँच का एक्स से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच एक्स और माइनस में पाँच। अब हमारे पास प्रत्येक जो भाग दे रखा है उसमें x के दो दो पद दे रखे हैं, तो वहाँ से एक एक पद बनाते हैं। तो दो एक्स स्क्वायर माइनस के छः एक्स और माइनस का एक एक्स, तो दोनों माइनस के जोड़े जाएंगे, छः और एक हो जाएगा माइनस के सात एक्स प्लस के तीन बराबर में हमें दे रखा है एक्स स्क्वायर का तो एक ही पद है, माइनस का एक एक्स दे रखा है और प्लस के पाँच एक्स दे रखे हैं, विपरीत चिन्ह घटाव हो जाएगा, पाँच में से एक घटाएंगे तो ये बचेंगे प्लस के चार एक्स और माइनस के पाँच। अब सभी पदों को बाईं तरफ ले आते हैं, दो एक्स स्क्वायर माइनस के सात एक्स प्लस तीन, एक्स स्क्वायर प्लस का है माइनस का हो जाएगा, चार एक्स प्लस का है माइनस का हो जाएगा, पाँच माइनस का है प्लस का हो जाएगा और बराबर में बचेगा जीरो। समान पदों का योग और घटाव कर देते हैं, तो एक्स स्क्वायर के दो पद दे रखें, प्लस के दो एक्स स्क्वायर और माइनस का एक एक्स स्क्वायर, विपरीत चिन्ह घटाव हो जाएगा, दो में से एक घटाएंगे तो प्लस के एक एक्स स्क्वायर बचेंगे। इसी प्रकार x की एक घात के भी दो पद दे रखे हैं, माइनस के सात एक्स और माइनस के चार एक्स, दोनों समान चिन्ह है तो जोड़ हो जाएगा, सात और चार हो जाएंगे माइनस के ग्यारह एक्स। अचर पदों को देखते हैं, प्लस के तीन और प्लस के पाँच, समान चिन्ह की संख्याएं जोड़ा जाएगा, तीन और पाँच हो जाएंगे प्लस के आठ बराबर में जीरो। सभी पद एकल रूप में आ गए। अब यहाँ पे हम चर राशि x की अधिकतम घात देखते हैं, तो चर राशि x की अधिकतम घात दो दे रखी है, तो लिख देंगे कि यहाँ चर की अधिकतम घात या चर x लिख दो, चर x की अधिकतम घात दो है, इसलिए यह द्विघात समीकरण है।
यानी कि जब तक हम समीकरणों को हल नहीं करेंगे, जो हमें गुणा भाग के रूप में संख्या दे रखी है उनको जब तक हल नहीं करेंगे तब तक हम ये अनुमान नहीं लगा सकते कि वो द्विघात समीकरण होगी या नहीं होगी। तीन नंबर और पाँच नंबर दोनों एक जैसे दे रखे हैं, दो दो संख्याएं हमें गुणा में दे रखी हैं। इनमें तीन नंबर है वो द्विघात समीकरण नहीं थी, जबकि पाँच नंबर है वो द्विघात समीकरण है। तो ये समीकरण को हल करने के बाद में पता चलेगा कि उसमें x की दो घात का पद शेष रहता है या नहीं रहता। अब आगे छः नंबर, छः नंबर में हमें दे रखा है एक्स स्क्वायर प्लस के तीन एक्स प्लस एक और बराबर में दे रखा है एक्स माइनस दो की स्क्वायर। बराबर से बाईं तरफ तो हमें तीनों पद हैं वो एकल रूप में दे रखे हैं, यानी कि गुणा और भाग में कोई संख्या नहीं दे रखी है, लेकिन बराबर के दाईं तरफ दो संख्याएं ब्रैकेट में हमें घटाव में दे रखी है, इनके ऊपर दो घात हैं। तो जब दो संख्याएं घटाव के रूप में होती है उनके ऊपर जब दो घात होती है तो वहाँ पे एक सर्वसमिका काम में आती है x माइनस वाई की होल स्क्वायर। एक्स पहली संख्या का प्रतीक है और वाई दूसरी संख्या का प्रतीक है, और x माइनस वाई की होल स्क्वायर बराबर होती है x square plus y square minus दो एक्स वाई। अगर यहाँ पे चिन्ह प्लस होता है यानी कि x प्लस वाई की होल स्क्वायर होती है तब तो दो एक्स वाई प्लस के आते हैं, और अगर x माइनस वाई की होल स्क्वायर होती है तब दो एक्स वाई हैं वो माइनस के आते हैं। दोनों सर्वसमिकाओं में केवल छोटा सा अंतर है, एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के पद यानी कि स्क्वायर के पद हमेशा प्लस में आएंगे। तो इस सर्वसमिका का हम यहाँ पे प्रयोग करेंगे। बराबर से पहले हमें दे रखा है एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस एक बराबर में, अब यहाँ पे सर्वसमिका को अगर हम देखें तो x की जगह हमें x दे रखा है और y की जगह हमें दे रखा है दो। तो सर्वसमिका में जहाँ पे x है वहाँ पे तो x ही रखेंगे और y की जगह हम रख देंगे दो। तो सबसे पहले आएगा एक्स स्क्वायर, तो x की जगह x है तो x की स्क्वायर, फिर आगे चिन्ह दे रखा है प्लस, फिर आगे y, y की स्क्वायर, तो यहाँ पे माइनस चिन्ह की जगह माइनस चिन्ह आ गया और y की जगह कितना आ गया दो, तो y की जगह हम रखेंगे दो और इसके ऊपर घात दे रखे हैं दो, फिर आगे चिन्ह दे रखा है हमें माइनस, संख्या दे रखी है दो, गुणा में हमें दे रखा है x, तो x की जगह हमारे पास आया है x, पहली संख्या x है और गुणा में y, y का मतलब दूसरी संख्या और दूसरी संख्या में दे रखी है दो। यहाँ पे माइनस दो नहीं लिखेंगे क्योंकि माइनस जो चिन्ह है वो तो हमारे सर्वसमिका में जो चिन्ह है उस चिन्ह की जगह है। अब इसको आगे हल करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस के तीन एक्स प्लस का एक बराबर एक्स की स्क्वायर एक्स स्क्वायर रहेगा प्लस में दो की स्क्वायर, किसी संख्या की जितनी घात आती है उतनी बार गुणा में लिखा जाता है, तो दो की दो घात हैं, दो को दो बार गुणा में लिखेंगे। अब इनको गुणा कर लेते हैं, दो दो चार, आगे वाली तीनों संख्याओं का गुणा करेंगे तो चिन्ह तो हमें दे रखा है माइनस, संख्याओं का गुणा करें दो का दो से गुणा चार, चौरासी हमें दे रखे है एक्स। अब सभी पदों को बाईं तरफ ले आते हैं तो एक्स स्क्वायर प्लस के तीन एक्स प्लस एक, एक्स स्क्वायर प्लस का है ये माइनस का हो जाएगा, चार प्लस का है ये माइनस का हो जाएगा और माइनस के चार एक्स हैं ये हो जाएंगे प्लस के चार एक्स।
बराबर में बचेगा जीरो। समान पदों का जोड़ और घटाव कर देते हैं। एक्स स्क्वायर के दो पद दे रखे हैं हमें, प्लस के एक्स स्क्वायर और माइनस के एक्स स्क्वायर, तो प्लस का एक और माइनस का एक विपरीत चिन्ह घटाव हो जाएगा। एक में से एक घटाएंगे, ये बचेंगे जीरो एक्स स्क्वायर। एक्स के पद देखें तो प्लस के तीन एक्स और प्लस के चार एक्स, दोनों प्लस के जोड़े जाएंगे, तीन और चार हो जाएंगे प्लस के सात एक्स। संख्यात्मक मान देखें, प्लस का एक और माइनस के चार, दोनों विपरीत चिन्ह की संख्याएं घटाव होगा। चार में से एक घटाएंगे तीन बचेंगे, बड़ी संख्या माइनस की है तो माइनस के तीन और बराबर में जीरो। किसी भी संख्या का जीरो से गुणा करते हैं जीरो आता है, तो ये पद तो जीरो हो जाएगा। आगे हमें दे रखा है सात एक्स माइनस तीन बराबर जीरो। अब यहाँ पर हम देखें चर राशि एक्स की अधिकतम घात, तो चर राशि एक्स की अधिकतम घात हमें यहाँ पे एक दे रखी है, तो हम लिख देंगे यहाँ चर की अधिकतम घात एक है और अधिकतम घात एक है इसलिए यह द्विघात समीकरण नहीं है, इसलिए यह द्विघात समीकरण नहीं है। द्विघात समीकरण के अलावा कौन सी समीकरण है उसका हमसे कुछ नहीं पूछा गया, हमसे केवल इतना ही पूछा गया कि द्विघात समीकरण है या नहीं है। चर राशि की अधिकतम घात एक है तो ये हो जाएगी रैखिक समीकरण। इसके बाद में आगे देखते हैं सात नंबर, हमें दे रखा है x प्लस दो की घात तीन और बराबर में दे रखा है दो एक्स ब्रैकेट में एक्स स्क्वायर माइनस एक। बराबर के दाईं तरफ तो ब्रैकेट के अंदर दो संख्याएं दे रखी हैं और ब्रैकेट के बाहर एक संख्या दे रखी है, तो ब्रैकेट के बाहर वाली संख्या का दोनों संख्याओं से अलग अलग गुणा हो जाएगा। और बराबर से पहले हमें x प्लस दो की तीन घात दे रखी है, तो यहाँ पर दो संख्याएं जोड़ के रूप में दे रखी हैं और उनके ऊपर तीन घात हैं, तो यहाँ पे सर्वसमिका आएगी x प्लस वाई की घात तीन। दो संख्याएं जोड़ में x पहली संख्या y दूसरी संख्या, दोनों संख्या जोड़ में प्लस चिन्ह और इसके ऊपर घात तीन है, ये बराबर होता है x की घात तीन प्लस y की घात तीन प्लस तीन एक्स की घात दो गुणा y और प्लस में तीन एक्स गुणा y की घात दो। इस सर्वसमिका का यहाँ पर हम प्रयोग करेंगे। तो सबसे पहले x की जगह तो हमें x ही दे रखा है और y की जगह यहाँ पे हमें दे रखा है दो, तो जहाँ पे भी y दिखाई देगा उस y की जगह हम दो लिख देंगे। तो सर्वसमिका बनेगी x की घात तीन प्लस में y की घात तीन है तो y की जगह दो लिख देंगे, दो की घात तीन, फिर प्लस में हमें दे रखा है तीन गुणा में x की स्क्वायर, तो x की घात दो गुणा में y, y की जगह लिख देंगे दो, फिर हमें चिन्ह दे रखा है प्लस का, आगे दे रखा है तीन गुणा x, तो तीन गुणा x की जगह तो हमें x ही दे रखा है और गुणा में y दे रखा है तो y की जगह लिखेंगे दो और इसकी घात दे रखी है दो।
बराबर का चिन्ह, आगे दो एक्स है, इसके गुणा में हमें दे रखा है ब्रैकेट में एक्स स्क्वायर माइनस एक, तो पहले दो एक्स का गुणा एक्स स्क्वायर से होगा तो दो एक्स गुणा एक्स स्क्वायर, फिर दो एक्स का गुणा माइनस एक से तो प्लस का माइनस से गुणा चिन्ह आ जाएगा माइनस, और दो एक्स गुणा एक। अब आगे इसको हल करेंगे तो x की घात तीन प्लस दो की घात तीन, तो दो को तीन बार गुणा में लिखेंगे, दो को दो से गुणा करेंगे चार, और फिर चार को दो से गुणा करेंगे आठ, प्लस में आगे वाली संख्याओं का गुणा करते हैं तो तीन एक्स स्क्वायर का दो से गुणा करना है, संख्याओं का गुणा कर देंगे, तीन का दो से गुणा छः, चौरासी दे रखे है एक्स स्क्वायर, प्लस में तीन एक्स के गुणा में दे रखा है दो की स्क्वायर, पहले स्क्वायर को हल करते हैं, दो की स्क्वायर दो का दो से गुणा करेंगे तो यह आ जाएगा चार, बराबर में दो एक्स के गुणा में एक्स स्क्वायर दे रखा है तो संख्या तो हमें दे रखी है दो, एक्स की गुणा में आ गया एक्स स्क्वायर। तो जब दो संख्याएं गुणा में होती हैं तो अगर उनका आधार समान है, यहाँ पे दोनों में चौरासी एक्स दे रखी है, आधार समान है और गुणा में होते हैं तो उनकी घातें जोड़ी जाती हैं, तो एक्स की एक घात है और एक तरफ एक्स की दो घात हैं, तो दो और एक यहाँ पे एक्स की घात हो जाएंगी तीन। आगे चिन्ह दे रखा है हमें माइनस, दो एक्स का एक से गुणा करेंगे तो दो का एक से गुणा दो और चौरासी दे रखी है एक्स। आगे इसको हल करते हैं तो एक्स की घात तीन प्लस में आठ प्लस में दे रखे हैं छः एक्स स्क्वायर, गुणा करेंगे तीन का चार से गुणा प्लस के हो जाएंगे बारह एक्स, बराबर में हमें दे रखा है दो एक्स की घात तीन माइनस में दो एक्स। अब सभी पदों को बाईं तरफ ले आते हैं तो x की घात तीन प्लस के आठ प्लस के छः एक्स स्क्वायर प्लस के बारह एक्स प्लस के दो एक्स की घात तीन है तो ये हो जाएंगे माइनस के, और माइनस के दो एक्स हैं ये हो जाएंगे प्लस के दो एक्स, बराबर में बचेगा जीरो। अब समान पदों का जोड़ और घटाव कर देते हैं। X की तीन घात का पद देखें तो हमें दो पद दे रखे हैं, एक तो प्लस के x की तीन घात और एक तरफ दे रखा है माइनस के दो और x की तीन घात, तो एक में गुणांक प्लस एक है, एक में गुणांक माइनस दो है, विपरीत चिन्ह घटाव हो जाएगा, दो में से एक घटाएंगे तो यहाँ पे बचेगा माइनस का एक एक्स की घात है तीन, गुणांक है वो माइनस एक बचेगा, तो एक को लिखने की आवश्यकता नहीं होती है तो माइनस चिन्ह लगा देंगे, बड़ी संख्या माइनस की है। अब एक्स स्क्वायर का पद देखें, एक्स स्क्वायर का केवल एक पद दे रखा है प्लस के छः एक्स स्क्वायर, उसके बाद में एक्स की एक घात का पद देखते हैं, प्लस के बारह एक्स और प्लस के दो एक्स, तो दोनों प्लस के जोड़ हो जाएगा, बारह और दो हो जाएंगे प्लस के चौदह एक्स। अचर पदों को देखें तो अचर पद हमें केवल दे रखा है प्लस के आठ और बराबर में जीरो, सभी पदों को जोड़ घटाव करके हमने लिख दिया। अब यहाँ पे लास्ट में हम देखते हैं कि चौरासी एक्स है उसकी अधिकतम घात कितनी है, तो यहाँ पे चौरासी एक्स की बड़ी से बड़ी घात है वो तीन दे रखी है, तो लिख देंगे कि यहाँ चर की अधिकतम घात तीन है और चर की अधिकतम घात तीन है इसलिए यह द्विघात समीकरण नहीं है, अतः यह द्विघात समीकरण नहीं है, अतः यह द्विघात समीकरण नहीं है। और यही हमें चेक करना था कि द्विघात समीकरण है या नहीं है। आगे एक नंबर क्वेश्चन का आठवां पार्ट हमें दे रखा है x की घात तीन माइनस चार x square minus x plus एक बराबर में x minus दो की घात तीन बराबर से बाईं तरफ तो सभी पद हैं वो एकल पद के रूप में दे रखे हैं, बराबर के दाईं तरफ दो संख्याएं घटाव में इनके ऊपर घात तीन है, तो यहाँ पे सर्वसमिका बनेगी x minus Y की घात तीन और ये बराबर होती है x की घात तीन माइनस वाई की घात तीन माइनस तीन एक्स स्क्वायर वाई प्लस तीन एक्स वाई स्क्वायर। यानी कि जहाँ पे यहाँ पे y है उससे पहले चिन्ह माइनस है, तो जहाँ जहाँ पर y की विषम घात आएंगी वो पद तो माइनस के हो जाएंगे और जहाँ पे y की सम घात आएंगी वो पद प्लस के हो जाएंगे। बाकी जो सूत्र है वो x plus Y की होल घात की तरह ही रहेगा। तो यहाँ पे x है वो पहली संख्या का प्रतीक है, y दूसरी संख्या का। तो हमें जो दो संख्याएं दे रखी हैं घटाव के रूप में उनमें पहली संख्या तो x ही लिखी है और दूसरी संख्या को लिखा है दो। तो जहाँ पे भी हमें y दिखाई देगा उस y की जगह इस सर्वसमिका के अंदर हम दो रख देंगे। तो ये सर्वसमिका है जो ब्रैकेट है तीन घात का जो हमारे पास पद है वो हल हो जाएगा। तो बाईं तरफ तो हमें दे रखा है x की घात तीन माइनस चार x square minus x plus एक बराबर में, अब x की जगह तो x ही लिखना है हमें, तो पहले आया x की घात तीन, तो x की घात तीन, फिर आगे चिन्ह हमें दे रखा है माइनस y की घात तीन, तो यहाँ पे y की जगह संख्या केवल दो है क्योंकि जो माइनस चिन्ह है उसकी जगह तो हमने पहले से सर्वसमिका के अनुसार चिन्ह माइनस लगा दिया है। Y की जगह लिखेंगे दो और इसके ऊपर घात है तीन। आगे हमें दे रखा है माइनस तीन गुणा एक्स स्क्वायर, तो तीन गुणा एक्स की जगह यहाँ पर एक्स ही दे रखा है, एक्स की घात दो और गुणा में y, y की जगह हमें संख्या दे रखी है दो, आगे चिन्ह दे रखा है प्लस संख्या दे रखी है आगे हमें तीन गुणा एक्स, तो तीन गुणा एक्स और इसके गुणा में दे रखा है y की घात दो, तो y की जगह हमें संख्या दे रखी है दो और इसके ऊपर घात दो। आगे इसको हल करते हैं, x की घात तीन माइनस चार x square minus x plus एक बराबर में x की घात तीन माइनस दो की घात तीन है तो दो को तीन बार गुणा में लिखेंगे, दो को दो से गुणा चार और चार को दो से गुणा आठ। आगे चिन्ह में दे रखा है माइनस।
गुणा करेंगे तो संख्याओं का गुणा करते हैं, तीन को दो से गुणा छः और x की घात दो, तीन एक्स की गुणा में दो की घात दो है तो पहले स्क्वायर को हल करेंगे तो तीन एक्स गुणा दो की स्क्वायर हो जाएगी चार। आगे इसको हल करेंगे तो x की घात तीन माइनस चार x square minus x plus एक बराबर x की घात तीन माइनस आठ माइनस छः एक्स स्क्वायर। दोनों पदों का गुणा करेंगे तो तीन का चार से गुणा करेंगे प्लस के बारह चौरासी हमें दे रखे एक्स। सभी पदों को बाईं तरफ ले आते हैं तो x की घात तीन माइनस चार x square minus x plus एक, x की घात तीन प्लस का है तो ये माइनस का हो जाएगा, आठ माइनस का है प्लस का हो जाएगा, छः एक्स स्क्वायर माइनस है प्लस का हो जाएगा, बारह एक्स प्लस का ये माइनस का हो जाएगा, बराबर में बचेगा जीरो। समान पदों का जोड़ और घटाव कर लेते हैं। X की तीन घात का पद देखें तो एक में गुणांक हमें दे रखा है प्लस एक और दूसरे में गुणांक दे रखा है माइनस एक, विपरीत चिन्ह घटाव हो जाएगा, एक में से एक घटाएंगे ये बचेंगे जीरो एक्स की घात तीन। अब x की दो घात का पद देखते हैं, माइनस के चार एक्स स्क्वायर और प्लस के छः एक्स स्क्वायर, दोनों के अंदर चर राशि x की दो दो घातें दे रखी हैं। हमें एक तरफ चिन्ह दे रखा है माइनस और एक का चिन्ह दे रखा है प्लस, विपरीत चिन्ह घटाव हो जाएगा, गुणांकों को घटा देते हैं तो छः में से चार घटाएंगे, बड़ी संख्या प्लस की है तो प्लस के बचेंगे दो, चर राशि दे रखी है एक्स की घात दो। अब x की एक घात का पद देखते हैं, माइनस का एक एक्स और माइनस के बारह एक्स, दोनों के अंदर चर राशि एक्स दे रखी है और x की एक एक घात दे रखी है, इसलिए समान पद हैं और समान पदों का ही जोड़ और घटाव कर सकते हैं। दोनों संख्याएं माइनस की हैं, समान चिन्ह जोड़े जाएंगे, गुणांकों को जोड़ देते हैं तो यहाँ पे गुणांक है एक और यहाँ पे गुणांक है माइनस बारह, तो एक और बारह हो जाएंगे माइनस के तेरह चौरासी एक्स दे रखी है। अचर पदों को देखें तो प्लस का एक और प्लस के आठ, दोनों प्लस के जोड़े जाएंगे, एक और आठ हो जाएंगे प्लस के नौ, बराबर में बचेगा जीरो। किसी भी संख्या को जीरो से गुणा करते हैं जीरो आता है तो जीरो के पद को लिखने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे हमारे पास बचेगा दो एक्स स्क्वायर माइनस के तेरह एक्स प्लस के नौ बराबर जीरो। अब यहाँ पर जो हमें चौरासी एक्स दे रखी है उसकी बड़ी से बड़ी घात है वो दो प्राप्त हुई है, तो लिख देंगे कि यहाँ चर राशि की अधिकतम घात दो है, इसलिए यह द्विघात समीकरण है।